हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम राजस्थान के जो लोक नाट्य हैं, ठीक है, उनसे संबंधित जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्जाम्स में बार बार रिपीट होते हैं उनको हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है कि भीलों का प्रसिद्ध लोकनाट्य कौन सा है, ठीक है। देखो भीलों का प्रसिद्ध लोकनाट्य कौन सा है, तो भीलों का जो प्रसिद्ध लोकनाट्य है वो है गवरी नाट्य, ठीक है। इसको राई के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये जो नाट्य है, जो लोकनाट्य है गवरी लोकनाट्य, ये भाद्रपद माह मतलब जो राखी का त्यौहार होता है, रक्षाबंधन का त्यौहार होता है, उसके दूसरे दिन से शुरू होता है, ठीक है। और आश्विन के, आश्विन के शुक्ल एकादशी तक, शुक्ल एकादशी तक ये नृत्य, ये नाट्य किया जाता है, ठीक है। ये जो गवरी नृत्य है, नाट्य है, वो डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर, भीलवाड़ा और सिरोही आदि क्षेत्रों में बहुत अधिक प्रचलित है, ठीक है। इस जो नाट्य है, ये जो गवरी नाट्य है, वो शिव, भगवान शिव और भस्मासुर की कथा पर आधारित है। इस नाट्य में गौरी की पूजा की जाती है, गौरी माता की पूजा की जाती है, इसलिए इस नाट्य को गौरी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोपीजी भट्ट राजस्थान की किस लोक नृत्य शैली के कलाकार हैं, तो इसका आंसर आ जाएगा तमाशा, ठीक है। देखो जो तमाशा है वो जयपुर की परंपरागत लोक नाट्य शैली है, ठीक है। तमाशा जो जयपुर का जो तमाशा लोकनाट्य है उसमें गायन, वादन और नृत्य, उसके साथ में अभिनय, इन सब का आपस में सामंजस्य है, ठीक है। और इस तमाशा के जो मुख्य मुख्य कलाकार हैं उनका नाम है गोपी जी भट्ट, फूल जी भट्ट, मन्नू जी भट्ट, वासुदेव भट्ट, ये उसके मंजे हुए कलाकार हैं तमाशा के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चारबैत, चारबैत जो राजस्थान की प्रचलित लोक गायन शैली है कहाँ की प्रसिद्ध है, ठीक है। तो चारबैत जो है वो टोंक की प्रसिद्ध है, ठीक है। अब सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि ये जो चारबैत है वो होता क्या है, ठीक है। इसमें जो गायक है वो जो गाता है चार बैत में, देखो अभी हमने डिस्कस किया कि चार बैत जो है वो गायन शैली है। इसमें जो गायक है वो क्या करता है, ढप बजाता हुआ, ढप बजाता हुआ घुटनों के बल होकर, घुटनों के बल खड़ा हो जाता है, ढप बजाता है और अपनी बात जो कहता है वो गा गा कर लोगों को कहता है, ठीक है। इसके साथ ही कुछ गायक ऐसे होते हैं जो ढप को ऊंची कूद ले लेकर, मतलब उछलते हुए ढप को बजाते हैं, ठीक है। ये जो चारबैत जो लोक नाट्य है, ठीक है, लोक गायन शैली है, ये टोंक का एक नवाब हुआ था फैजुल्ला खां, उसके समय में अब्दुल करीम खां और खलीफा करीम खां निहंग ने प्रारंभ की थी। किसने प्रारंभ की थी? अब्दुल करीम खां और खलीफा करीम खां निहंग ने प्रारंभ की थी चार बैत को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कामा मीना, कालगीर, कान गुजरी, मियाबंद व नाहर आदि क्या है, ठीक है। इससे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भी सेम है, दोनों अलग-अलग एग्जाम्स में आए हुए हैं। ये सेकंड ग्रेड में पूछा गया था, ये थर्ड ग्रेड में पूछा गया था, ठीक है। सेम क्वेश्चन को रिपीट किया गया था, ठीक है। देखो क्या होता है कि अभी हमने डिस्कस किया कि भीलों का एक नाट्य होता है जिसको हम गौरी के नाम से जाना जाता है। अब उसमें जो मुख्य कथा होती है उस गौरी नाट्य में वो तो होती है शिव भस्मासुर की कथा, ठीक है। अब उसके साथ साथ में मूल कथा के साथ साथ में छोटी छोटी कथाएं और चलती हैं। उसमें जो मूल कथा के साथ में जो अन्य कथा होती है उसमें बंजारा बंजारी, बादशाह की सवारी, हटिया अंबाव, लाखा बंजारा, माता और शेर की, ठीक है, शेर सुअर की लड़ाई, खाड़लिया भूत, कान गुजरी, कामा मीणा, ठीक है, कालू कीर, नाहर आदि गौरी के मुख्य प्रसंग है। और ये लघु नाटिकाएं हैं, मतलब मुख्य कथा तो साथ में चलती है, उसके साथ में ये लघु कथाएं भी, लघु नाटक भी चलती हैं, ठीक है। जो कान गुजरी जो इसमें प्रदर्शित की जाती है लघु नाटिकाएं, कान गुजरी के खेल में तो मंजीरा और चिमटा बजाया जाता है, ठीक है, जबकि जो अन्य जो लघु नाटिकाएं हैं उसमें मादल और थाली बजाए जाते हैं, ये हमें ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा जो अभी हमने ये डिस्कस किया कि ये छोटी नाटिकाएं हैं जिनका मंचन गौरी उत्सव में किया जाता है, ठीक है, तो इसका भी आंसर आ जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झामटिया पात्र लोक भाषा में कविता बोलता है और खटखड़िया इसको दोहराता है और बीच बीच में जोकर का काम भी करता है, ठीक है। तो देखो जो गौरी नृत्य है ये उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। गौरी नृत्य में ये ऐसा होता है कि जब वो लोकनाट्य होता है गौरी, तो उसमें ऐसे होता है कि जो झामटिया होता है, एक पात्र होता है झामटिया, वो लोक भाषा में अपनी कविता बोलता है और जो खटकड़िया है, जो खटकड़िया है वो इसे दोहराता है, ठीक है। तो ऐसा किसमें होता है, गौरी नृत्य में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेवाड़ के अरावली क्षेत्र की भील जाति का लोकनाट्य है, ठीक है। तो देखो मेवाड़ का जो अरावली क्षेत्र है उसकी जो भील जाति का जो लोकनाट्य है वो है गौरी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिस क्षेत्र में नौटंकी सर्वाधिक लोकप्रिय है वह है, ठीक है, तो भरतपुर क्षेत्र में नौटंकी सबसे ज्यादा लोकप्रिय है, ठीक है। नौटंकी का अर्थ क्या होता है ये हमें पता होना चाहिए कि नौटंकी का शाब्दिक अर्थ है नाटक का अभिनय करना, ठीक है। भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, ठीक है, ये जो क्षेत्र है, ये जो क्षेत्र है जो उत्तर प्रदेश की सीमा से जो मिलते हैं वहां पर, वहां पर नौटंकी बहुत ज्यादा प्रचलित है। क्योंकि देखो जो नौटंकी है राजस्थान में, जो नौटंकी है वो उत्तर प्रदेश की जो हाथरसी नौटंकी है ना वहां से प्रभावित है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो इनको राजस्थान में जिन्होंने नौटंकी की शुरुआत की भूरीलाल जी ने, वो पहले हाथरस में ही नौटंकी करते थे, बाद में उन्होंने यहाँ आकर भरतपुर वाले एरिया में आकर नौटंकी की शुरुआत की, ठीक है। जो गिरिराज प्रसाद कामा वाले हैं, गिरिराज प्रसाद इस नौटंकी के एक महत्वपूर्ण कलाकार हैं, प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं, ठीक है। नौटंकी में नौ प्रकार के वाद्यों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो नौटंकी का हमने डिस्कस किया कि उत्तर प्रदेश से जो सीमा मिलती है राजस्थान की, उस क्षेत्र में नौटंकी बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, क्योंकि भूरीलाल जी जो पहले हाथरसी नौटंकी में काम करते थे उन्होंने ही यहाँ पर नौटंकी की शुरुआत की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान की बहरूपिया कला विश्व के अनेक राष्ट्रों में प्रदर्शित करने वाले थे, ठीक है। तो भीलवाड़ा के जानकीलाल भांड थे, भीलवाड़ा के जानकीलाल भांड, जिन्होंने विदेशों तक इस बहरूपिया कला को प्रदर्शित किया। देखो बहरूपिया कला में एक ही व्यक्ति काम करता है और वो अलग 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 लोगों के अलग अलग व्यक्तित्व की जो वो है उस उनका रूप रखकर आता है और बहरूपिया का स्वांग का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संस्कृत नाटकों में प्रयुक्त विदूषक शब्द किस वर्ण से संबंधित है, ठीक है। तो विदूषक शब्द शूद्र वर्ण से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस क्षेत्र की रम्मतें बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, ठीक है। तो बीकानेर वाले क्षेत्र की, बीकानेर, जैसलमेर, पोखरण और फलोदी क्षेत्र में ये जो रम्मतें हैं वो बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रम्मत क्या है, तो रम्मत एक लोक नाट्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रम्मत है, देखो सेम क्वेश्चंस बार बार रिपीट होते हैं, रम्मत एक लोकनाट्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से राजस्थान के किस क्षेत्र से अलीबख्श ख्याल संबंध रखता है, ठीक है। देखो जो ख्याल जो होता है ना, ख्याल जो होता है जिस प्रकार से क्षेत्रीय भाषा में जो नाटक होता है उसी तरीके से ख्याल होता है। अब ख्याल में क्या होता है, उसकी जो कहानी होती है वो कोई धार्मिक कहानी हो सकती है, कोई सामाजिक कहानी हो सकती है, ऐतिहासिक या पौराणिक जो कहानियां हैं उनके आधार पर ये ख्याल किया जाता है, ठीक है। अलवर रियासत का जो मुंडावर ठिकाना था वहां का राजा था राव राजा अली बख्श, राव राजा अली बख्श, उसके समय में, उनके समय में ये उत्पन्न हुआ और ये पूर्वी राजस्थान में प्रसिद्ध हुआ, ठीक है।
तो जो अलीबख्श ख्याल है वो अलवर वाले क्षेत्र से संबंध रखता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में राम प्रकाश थिएटर की स्थापना किस महाराजा के काल में हुई थी, ठीक है। तो जयपुर सॉरी राजस्थान में नहीं, जयपुर में रामप्रकाश थिएटर की जो स्थापना है वो जयपुर के राजा थे महाराजा, मतलब आमेर के राजा हुए महाराजा राम सिंह द्वितीय, उनके समय में इसकी शुरुआत हुई और उन्होंने अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में इसकी शुरुआत करवाई थी, ठीक है। Okay, thank you.